अलो दोस्तो मेरा नाम है दिपक्त रही है और आप देख रहे हैं इस पाइटेक दोस्तो आज हम बात करेंगे AWS के बारे में जिसमें मैं आपको बताऊंगो कैसे आप ले सकते हैं AWS से करना होगा AWS के URL पर और यहां पर आपको क्लिक करना हूगा रजिस्टर गवटन पर आप क्लिक करेंगे यहां है आपको कुछ इंफोर्मेशण फिलब करने पड़ेगे और फिलब करने के बादा आप अपने आपको रेजिस्टर कर पाएंगे तो मैं अपने केस में इस इंफोर्मेशन को फिल अप कर देता हूँ से आपिज़ अपने देता है जो इस इंफोर्मेशन कर देता है युओर्धन के समय के वे झाल olması वेन ऑन Template During registration, if you face any problem, you can comment your problem in comment box, you will get answer right away. AWS की जो training है delivered होगी, वो delivered होगी 29 सेटेंबर 2022 को, जो training का, जो timing होगा, वो होगा 3 hours. तो अब हम बात कर लेते हैं, इस training के event highlight के बारे में, तो यहाँ पर आपको मिलता है, 5 fundamental modules, video tutorials, live question and answer session, and certificate of attendance. Now, let's talk about who should attend the training. Training कोई भी कर सकता है, चाहे वो system engineer हो, चाहे वो system administrator हो, चाहे वो manager हो. जो भी AWS क्लाउड को learn करना चाहता है, जानना चाहता है AWS के cloud के बारे में, कि वो क्या है, कैसे काम करता है, वो सारे लोग इस AWS की training को attend कर सकते हैं. अगर मैं बात करूँ दोस्तो, conference time की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा Australia, New Zealand, ASEAN, India, Sri Lanka and Korea. तो इंडिया और Sri Lanka की बात करें, तो यहाँ पर आपको मिलता है 3-3 time slot, आप किसी एक time slot को join करके training attain कर सकते हैं. अगर इंडिया की बात करें, यहाँ पर आपको मिलता है 6-9 a.m., 10-30 a.m. to 1-30 p.m. and 2-30 p.m. to 5-30 p.m. अब किसी भी एक time slot को join करो, और यहाँ से आप training attain करके certificate gain कर सकते हैं. अगर आपको जानना है training agenda के बारे में, तो आप URL को check out करके training agenda को detail में go through कर सकते हैं. आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेश वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए keep learning and keep exploring.